Mesopotamia, जिसे अक्सर सभ्यता का उद्गम स्थल कहा जाता है, एक प्राचीन क्षेत्र था जो अब आधुनिक इराक, ईरान, सीरिया और तुर्की के कुछ हिस्सों में Tigris और Euphrates नदियों के बीच उपजाऊ अर्धचंद्र में स्थित था। इस क्षेत्र में दुनिया की सबसे प्रारंभिक और सबसे प्रभावशाली सभ्यताओं में से एक का उदय हुआ, जिसकी विशेषता कृषि, शासन, शहरीकरण, लेखन और सांस्कृतिक उपलब्धियों में इसकी प्रगति थी। लगभग दस हजार ईसा पूर्व Mesopotamia में शिकारी संग्रहकर्ता समुदायों ने खेती और जानवरों को पालतू बनाने की क्षमता की खोज करते हुए कृषि जीवन शैली में परिवर्तन किया। इस बदलाव के कारण बसे हुए समाजों का उदय हुआ, क्योंकि लोगों ने गेहूं, जौ और खजूर जैसी फसलों की खेती करना शुरू कर दिया। स्थिर खाद्य आपूर्ति के साथ समुदाय विकसित हुए और गांवों और कस्बों में बस गए। लगभग 4000 ईसा पूर्व तक शहर राज्य प्रमुख राजनीतिक इकाइयों के रूप में उभरे। और उरुक और बेबीलोन जैसे ये शहर राज्य अक्सर दैवीय अधिकार का दावा करने वाले शासकों द्वारा दीवारों से घिरे और शासित होते थे। पुजारियों ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि वे लोगों और देवताओं के बीच मध्यस्थता करते थे। व्यापार में लगे शहर राज्यों को अक्सर नदियों द्वारा वस्तुओं और विचारों के आदान प्रदान की सुविधा मिलती थी। Mesopotamia की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से एक लेखन प्रणालियों का विकास था। सबसे शुरुआती निवासियों में से एक, सुमेरियों ने 3500 ईसा पूर्व के आसपास क्यूनिफॉर्म लेखन का आविष्कार किया था। प्रारंभ में चित्रात्मक क्यूनिफॉर्म एक जटिल लिपि में विकसित हुई, जो प्रशासनिक रिकॉर्ड और धार्मिक ग्रंथों से लेकर साहित्य और कानून कोड तक जीवन के विभिन्न पहलुओं को दर्ज करने में सक्षम थी। कानून की अवधारणा Mesopotamia सभ्यता का एक और मूलभूत पहलू थी। उर नम्मू की संहिता लगभग 2100 ईसा पूर्व और अधिक प्रसिद्ध हम्मुराबी की संहिता लगभग सत्रह ईसा पूर्व अब तक दर्ज किए गए सबसे शुरुआती कानूनी कोडों में से थे। हम्मुराबी के कोड, जो एक स्टीले पर खुदा हुआ था, में सामाजिक पदानुक्रम और न्याय प्रणालियों को दर्शाते हुए कानूनों और संबंधित दंडों की एक विस्तृत सूची शामिल थी। Mesopotamia के जीवन में धर्म ने एक केंद्रीय भूमिका निभाई। देवताओं में अनु, एनिल और इन्ना जैसे देवी देवता शामिल थे। मंदिर, जिन्हें ज़िग्गुराट कहा जाता है, ऊंची संरचनाएं थीं जो पूजा स्थल और आर्थिक और प्रशासनिक गतिविधि के केंद्र के रूप में कार्य करती थीं। देवताओं को प्रसन्न करने और उर्वरता तथा सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए प्रसाद चढ़ाया जाता था। विज्ञान और गणित में प्रगति भी स्पष्ट थी। सुमेरियों ने एक सेक्सजेसिमल बेस साठ अंक प्रणाली शुरू की, जिसे हम अभी भी समय के अपने आधुनिक माप 60 सेकंड 60 मिनट में देखते हैं। वे कुशल खगोलशास्त्री थे जो आकाशीय गतिविधियों पर नजर रखते थे और चंद्र कैलेंडर विकसित करते थे। Mesopotamia की समृद्धि के लिए व्यापार और वाणिज्य महत्वपूर्ण थे। नदियों ने परिवहन का एक साधन प्रदान किया, जिससे पड़ोसी क्षेत्रों के साथ वस्तुओं का आदान प्रदान संभव हो गया। इस व्यापार नेटवर्क ने धातुओं, वस्त्रों, मिट्टी के बर्तनों और अन्य वस्तुओं की आवाजाही को सुविधाजनक बनाया।
अपनी उपलब्धियों के बावजूद mesopotamia को चुनौतियों का सामना करना पड़ा। प्राकृतिक बाधाओं की कमी ने इसे आक्रमणों के प्रति संवेदनशील बना दिया। इस पर अक्कादियन, बेबीलोनियन, असीरियन और फौसियों सहित विभिन्न साम्राज्यों ने विजय प्राप्त की और शासन किया। mesopotamia सभ्यता ने आधुनिक समाज के कई पहलुओं की नींव रखी। इसके कृषि नवाचारों ने व्यवस्थित जीवन की अनुमति दी, जिससे शहरीकरण और संगठित शासन को बढ़ावा मिला। लेखन के विकास ने ज्ञान को संरक्षित किया और संचार को सुगम बनाया। कानूनी कोड, धार्मिक विश्वास और वैज्ञानिक योगदान ने बाद की सभ्यताओं पर स्थायी प्रभाव छोड़ा। यद्यपि mesopotamia का राजनीतिक परिदृश्य समय के साथ बदल गया, इसकी सांस्कृतिक विरासत प्रारंभिक मानव समाज की सरलता और लचीलेपन का प्रमाण बनी हुई है। कृषि एवं सिंचाई। mesopotamia सभ्यता की सफलता काफी हद तक सिंचाई तकनीकों की महारत पर निर्भर थी। Tigris और Euphrates नदियां उपजाऊ मिट्टी प्रदान करते हुए अप्रत्याशित रूप से बाढ़ भी आईं। जल प्रवाह को नियंत्रित करने और लगातार सिंचाई सुनिश्चित करने के लिए लोगों ने नहरों, बांधों और जलाशयों की जटिल प्रणालियां बनाईं। इस नवाचार ने न केवल कृषि को सुविधाजनक बनाया बल्कि बड़ी आबादी और शहरी केंद्रों का समर्थन करते हुए अधिशेष खाद्य उत्पादन की भी अनुमति दी। शहरीकरण और वास्तुकला। mesopotamia के शहर नवाचार और सांस्कृतिक आदान प्रदान के केंद्र थे। उनकी वास्तुकला में जिग्गुराट, पिरामिड जैसे मंदिर जैसी स्मारकीय संरचनाएं शामिल थीं जो स्वर्ग और पृथ्वी के बीच संबंध का प्रतिनिधित्व करती थीं। शहर के लेआउट में जटिल सड़क नेटवर्क, सार्वजनिक चौराहे और रक्षात्मक दीवारें शामिल थीं। शहरी नियोजन और बुनियादी ढांचे के विकास ने सामाजिक संगठन में एक महत्वपूर्ण बदलाव को चिन्हित किया। व्यापार एवं वाणिज्य। अपनी रणनीतिक स्थिति के कारण mesopotamia में व्यापार फला फूला। नदियों ने माल के आसान परिवहन की अनुमति दी, जबकि पड़ोसी क्षेत्रों से लकड़ी, धातु और कीमती पत्थरों जैसे मूल्यवान संसाधनों तक पहुंचने व्यापार नेटवर्क को और समृद्ध किया। mesopotamia के लोग सिंधु घाटी और अनातोलिया जैसे सुदूर क्षेत्रों के साथ लंबी दूरी के व्यापार में लगे हुए थे, जिससे सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा मिला। साहित्य और महाकाव्य। mesopotamia ने मिथकों, महाकाव्य कविताओं और ऐतिहासिक वृत्तांतों सहित प्रचुर मात्रा में साहित्य का उत्पादन किया। गिलगमेश का महाकाव्य सबसे पहले ज्ञात साहित्यिक कृतियों में से एक, मृत्यु दर, मित्रता और अर्थ की मानवीय खोज के विषयों की खोज करता है। यह महाकाव्य कथा अपने शाश्वत विषयों के कारण आधुनिक दर्शकों के बीच गूंजती रहती है। कला और शिल्प कौशल। mesopotamia में कारीगरों ने जटिल मिट्टी के बर्तन, धातुकर्म, वस्त्र और मूर्तियां बनाईं। सिलेंडर सील अक्सर पत्थर से बने छोटे उत्कीर्ण सिलेंडर प्रशासनिक और व्यक्तिगत उद्देश्यों के लिए मिट्टी में छाप बनाने के लिए उपयोग किए जाते थे। ये मुहरें अक्सर दैनिक जीवन के दृश्यों, धार्मिक अनुष्ठानों और प्रतीकात्मक रूपांकनों को चित्रित करती हैं।
सामाजिक पदानुक्रम और अर्थव्यवस्था। Mesopotamia का समाज पदानुक्रमित था, जिसमें शीर्ष पर शासक, पुजारी और रईस थे, उसके बाद कुशल श्रमिक, व्यापारी और मजदूर थे। गुलामी भी प्रचलित थी, विजय प्राप्त बंदी अक्सर मजदूरों के रूप में काम करते थे। अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से कृषि पर आधारित थी, लेकिन व्यापार, शिल्प कौशल और सेवा उद्योगों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तकनीकी नवाचार। लेखन और सिंचाई के अलावा Mesopotamia वासियों ने विभिन्न तकनीकी नवाचारों की शुरुआत की। उन्होंने कुम्हार का चाक विकसित किया, जिससे मिट्टी के बर्तनों के उत्पादन में क्रांति आ गई और हल, जिससे कृषि दक्षता में सुधार हुआ। औजारों और हथियारों में कांस्य और बाद में लोहे के उपयोग ने धातु विज्ञान में प्रगति को चिन्हित किया। गिरावट और विरासत। समय के साथ Mesopotamia को पड़ोसी साम्राज्यों के आक्रमणों का सामना करना पड़ा।